हेलो दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र यादव स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel study with philosopher Baba में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने बहुत ही एक अच्छी खुशखबरी लेकर आया हूं, जो कि है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से, जो कि आपका प्रतिष्ठित सेवा चयन आयोग है यूपी ट्रिपल एस सी, जिसने अभी तक पिछले कुछ महीनों से भर्ती नहीं कराई है और जो जूनियर असिस्टेंट का पेपर होना था, mandi parishad का पेपर होना था, उस पेपर की अभी तक कोई डेट भी नहीं थी, उसका सिलेबस भी नहीं था, जिसमें से जूनियर असिस्टेंट का तो सिलेबस और बाकी चीज़ें डिसाइडेड थी, लेकिन अभी उसका जो एग्ज़ाम डेट है वो डिसाइड नहीं हो पा रहा है। साथ में जो आपका राज्य कृषि उत्पादन mandi parishad उत्तर प्रदेश के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से जो mandi parishad की वैकेंसी आनी थी, उसके बारे में मालूम तो था, लेकिन उसके सिलेबस के बारे में पता नहीं था। यहाँ पर कुल पद है 134 पद, है ना, और 24 अप्रैल 2024 से लेके 24 मई 2025 तक, 2024 तक यानी एक महीने के लिए इसके नोटिफिकेशन आया था, इसका फॉर्म आया था, जिसको आप सब फिल भी कर चुके होंगे, जिसका 6 तारीख को, 6 सितंबर 2024 को सिलेबस जो है वहाँ से निकाल दिया गया था और आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ उसके सिलेबस के बारे में। तो अगर इसके सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि विषय कौन-कौन से होंगे, प्रश्नों की संख्या कितनी होगी, कुल अंक क्या होंगे और समय अवधि क्या होगी। तो अगर हम इसके सिलेबस की बात करें तो टोटल 100 अंकों का ये पेपर होगा, ये प्रश्न पत्र होगा, जिसके 6 भाग हैं। भाग एक में कृषि आधारित भारतीय अर्थव्यवस्था, सांख्यिकी, वाणिज्य और उत्तर प्रदेश कृषि उत्पादन मंडी संबंधी ज्ञान से संबंधित आपके 20 प्रश्न पूछे जाएंगे 20 अंकों के लिए। दूसरा भाग है हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता का, जहां से 15 क्वेश्चन आएंगे 15 नंबर के लिए। भाग 3 में आपकी रीजनिंग आएगी, जिसमें से 15 क्वेश्चन आएंगे 15 नंबर के लिए। चौथा भाग होगा सामान्य जानकारी, जनरल अवेयरनेस का, जीएस का, जिसमें से 15 क्वेश्चन आएंगे 15 अंकों के लिए। पांचवा जो भाग है वो आपका है कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणाओं एवं इस क्षेत्र में समसामयिक प्रौद्योगिकी विकास एवं नवाचार का ज्ञान, यानी यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, प्लस एआई का नॉलेज होना चाहिए, प्लस लेटेस्ट ट्रेंड में जो भी आ रहे हैं सवाल उनसे रिलेटेड आपका नॉलेज होना चाहिए। करंट में कंप्यूटर के क्षेत्र में क्या-क्या विकास हो रहा है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ से आपके बनेंगे 15 क्वेश्चन 15 अंकों के लिए। भाग 6 में आपसे यूपी स्पेशल के बारे में पूछेगा, क्योंकि यूपी का एग्जाम है, यूपी स्पेशल ना पूछे तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी आएंगी, यहाँ से 20 क्वेश्चन आएंगे 20 अंकों के लिए, तो टोटल 100 क्वेश्चन 100 अंकों के लिए। परीक्षा की अवधि होगी 2 घंटा यानी 120 मिनट, और यहाँ पर जो माइनस मार्किंग होगी वो माइनस मार्किंग होगी वन बाई फोर्थ यानी एक बटा चार, चार क्वेश्चन जब गलत होंगे तब जाके एक सही जाएगा। तो यहाँ पे आप रिस्क भी ले सकते हैं, क्वेश्चन भी मैक्सिमम सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपको याद ये रखना है कि पेपर आजकल UPSSSC जो बना रहा है वो इतना भी हल्का नहीं बना रहा है कि आप सभी क्वेश्चन सही कर ले जाए या मैक्सिमम क्वेश्चन आप सही कर ले जाए। तो यहाँ पर आपको निगेटिव मार्किंग से बचते हुए अपनी Strategy बनानी है। अगर हम इस सिलेबस को डिफाइन करें, इस भाग छः भाग के सिलेबस को, तो इन्होंने डिफाइन भी करके दिया हुआ है, जिसमें से मैं अगर बात करूँ तो पहले भाग में जो कि कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है, सांख्यिकी, वाणिज्य और यूपी से रिलेटेड कृषि उत्पादन मंडी संबंधी ज्ञान से जो आपका टॉपिक आएगा वो यहाँ पर आएगा नेशनल इनकम, बचत, निवेश का कॉन्सेप्ट, मुद्रा और पूंजी बाजार, भुगतान संतुलन यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट, व्यापार संतुलन, बैंकिंग प्रणाली, मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन, बजट, भारत में जो योजनाएं आई थी पंचवर्षीय वो, नीति आयोग, इंफ्रास्ट्रक्चर, भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण और वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन और ये प्राइवेटाइजेशन, सारी चीज़ें आपको यहाँ से पूछा जाएगा। फिर जनसंख्या वृद्धि, श्रम, धन और बैंकिंग, नेशनल इनकम, कृषि उत्पादन, औद्योगिक उत्पादन में रुझान, भारतीय सांख्यिकी प्रणाली, सीएसओ, एनएसएसओ, अर्थशास्त्र एवं सांख्यिकी ब्यूरो से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद व्यापारिक संगठन से क्वेश्चन आएंगे और उसके बाद आपके जो सवाल आएंगे कृषि से आएंगे, है ना, कि कृषि के प्रकार क्या होते हैं, कृषि के पिछड़ेपन का कारण क्या है, कृषि क्षेत्र की प्रमुख क्रांतियां क्या है, कृषि जोत क्या होती है, भारत की प्रमुख फसलें क्या होती हैं, उत्पादक राज्य क्या है, कृषि लागत क्या होता है, मूल्य आयोग क्या होता है, ये आपसे चीज़ें पूछी जाएंगी। और फिर जो मेन पूछा जाएगा वो ये है, उत्तर प्रदेश कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम 1964 के तहत बनाए गए नियमों, विनियमों, नीतियों तथा नवीनतम तकनीकी विकास के परिप्रेक्ष्य में अपनाए जा रहे संशोधनों पर आधारित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। हिंदी में हिंदी भाषा का जो नॉर्मल नॉलेज है वो आपसे पूछा जाएगा, है ना। सामान्य बुद्धि परीक्षण की बात करें तो रीजनिंग में भी आपको पता है कि यहाँ से आपको मैक्सिमम कोडिंग, डिकोडिंग, समानता, संगतता, निष्कर्ष, कथन निष्कर्ष, ये सारी सवाल पूछे जाएंगे। सामान्य जानकारी भाग चार की बात करें तो यहाँ पर आपसे जीएस के बारे में पूछा जाएगा। जीएस में आप सभी जानते हैं history, polity, geography, economy, science, ये लिखा भी है ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन, साइंस, करंट अफेयर्स, ये सारी चीज़ें आपसे यहाँ पूछी जाएंगी। भाग पाँच की बात करें कंप्यूटर से संबंधित क्या-क्या पूछा जाएगा तो hardware, software, input output, internet protocol, IP address, IT gadget, उनका प्रयोग, ईमेल आईडी को बनाना, ईमेल का प्रयोग, प्रिंटर, टैबलेट एवं मोबाइल का संचालन, word processing, Excel, MS Excel, operating system, social networking, e governance, digital वित्तीय उपकरण और अनुप्रयोग, भविष्य के कौशल और साइबर सिक्योरिटी, है ना, कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में होने वाले तकनीकी विकास एवं नवाचार, artificial intelligence, big data processing, deep learning, machine learning, internet of things, इस क्षेत्र से आपसे सवाल पूछे जाएंगे।
और फिर जो बचे सवाल होंगे वो आपके भाग छः से आएंगे, बीस सवाल बीस अंकों के लिए यूपी स्पेशल से। यहाँ आपका आएगा उत्तर प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, कला, वास्तुकला, त्यौहार, लोक नृत्य, साहित्य, क्षेत्रीय भाषाएं, विरासत, सामाजिक रीति रिवाज, पर्यटन, भौगोलिक परिदृश्य, पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, जलवायु, मिट्टी, वन, वन्यजीव, खान, खनिज, अर्थव्यवस्था, कृषि, उद्योग, व्यवसाय, रोजगार, राजव्यवस्था, प्रशासन, समसामयिक घटनाएं, ये सारी चीज़ें, यानी यूपी का करंट अफेयर्स, यानी यूपी का करंट अफेयर्स आपसे पूछा जाएगा। तो ये आपको इतना पढ़ना है। ये आपका सिलेबस मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। अगर इस सिलेबस में हम बात करें कि हमारे चैनल पे क्या-क्या कवर हो चुका है, तो हमारे चैनल पर आपका जो भाग पाँच है वो पूरा कंप्लीट है कंप्यूटर का, जूनियर असिस्टेंट के लिए मैंने कवर कराया था। दोनों सिलेबस में ज़रा सा भी अंतर नहीं है, दोनों का सिलेबस सेम है कंप्यूटर के मामले में। यूपी स्पेशल मैंने करवाया हुआ है और मैंने जीएस में पॉलिटी शुरू करी थी, पॉलिटी में मैंने आर्टिकल इक्यावन ए तक ख़त्म करवा दिया था। अब मेजर मेजर सेगमेंट बचे हैं, संसद, विधानमंडल, कोर्ट, ये ख़त्म करके ही आपका पॉलिटी का सेगमेंट ख़त्म हो जाएगा। उसके वीडियो में इसी हफ्ते से चालू करूंगा बनाना, क्योंकि अभी मैं डिजिटल बोर्ड के लिए लगा हुआ हूँ। डिजिटल बोर्ड पे ही अब आपको क्लासेस मिलेंगी, वो पीडीएफ आपको डिजिटल बोर्ड से मिलेंगे, इसलिए आपकी क्लासेस कंटिन्यू नहीं हो पा रही हैं। तो जैसे ही डिजिटल बोर्ड का हो जाता है व्यवस्था तो आपको तुरंत क्लासेस प्रोवाइड होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन आप यूट्यूब चैनल पर जा करके प्लेलिस्ट में आप जो पोर्शन कंप्लीट है, भाग पाँच कंप्यूटर, यूपी स्पेशल और पॉलिटी, ये आप कवर कर लीजिए ताकि आपको वो चीज़ें बहुत आसानी से कवर हो जाए और कम आ, समय लगा करके आप मैक्सिमम आउटपुट वहाँ से ले सकते हो, क्योंकि पैंतीस नंबर आपके वहीं से आपको मैंने कवर करवा दिए हैं। बचे पंद्रह क्वेश्चन, वो आपको मैं कवर करवाऊंगा बहुत जल्द। तो आप लोग प्लेलिस्ट को जाके चेक करिएगा। और जितने भी साथी इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर किए हुए हैं, उन सभी साथियों को दिल से धन्यवाद। और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करें, लोगों को पहुंचाएं, लोगों तक इसको पहुंचाएं, ताकि जो लोग बड़ी से बड़ी कोचिंग अफोर्ड करने में अक्षम हैं वो सभी फ्री में तैयारी कर सकें, उसका फ़ायदा उठा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट Class में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।